हे एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Home Creativity with Suchi में और मैं हूँ सुचित्रा। तो कैसे हैं आप सब, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सबके साथ Egg Korma की recipe. बहुत ही इजी और सिंपल recipe है, फटाफट से बनती है। तो ये आज मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ, बने रहिएगा मेरे साथ मेरे इस वीडियो में। Egg korma बनाने के लिए ये मैंने मिक्सी के जार में प्याज लिया है और इधर है दो टमाटर। टमाटर और प्याज को मैंने बॉईल कर लिया है और ये है अंडे, इनको भी बॉईल करके कट लगा के और हल्दी नमक के साथ मैरिनेट करके मैंने रख दिया है। तो ये gravy मैं बनाऊंगी उबले हुए टमाटर और प्याज के साथ। तो हल्का सा पानी को आप बॉईल कर ले और उसमें टमाटर को दो तीन मिनट तक के लिए छोड़ दें। फिर देखिए ये बहुत ही आसानी से छिलके निकल जाएंगे। इसके बाद मैं इसका पेस्ट बनाऊंगी। तो मैंने दो मीडियम साइज़ टमाटर लिया है और दो मीडियम साइज़ का प्याज लिया है। प्याज को मैंने कट करके और लहसुन अदरक के साथ गर्म पानी से बॉईल कर लिया है। एक ही प्रोसेस है, सेम प्रोसेस है और सबका मैं अब अलग-अलग पेस्ट बना लूँगी। तो आप भी ऐसा करके एक बार देखिएगा, इससे gravy बहुत ही अच्छी क्रीमी बनती है। तो ये रहा प्याज का पेस्ट, जिसमें कि मैंने चार पांच कलियां लहसुन की और आधा इंच टुकड़ा अदरक का डाल दिया है। और ये रहा टमाटर का पेस्ट। तो अब मैं सबसे पहले अंडों को फ्राई कर लूँगी। अंडों को फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई में तेल ले लिया है। तो मैं कुकिंग सरसों के तेल में कर रही हूँ, आपको जो पसंद है रिफाइंड चाहते तो आप रिफाइंड में कर लीजिए। और अंडों को बॉईल करने के बाद उसमें कट लगाना बिल्कुल मत भूलिएगा, नहीं तो अंडे तेल में जाते ही फटते हैं। तो इनको अच्छे से आप रेड रेड करके तल के रख लीजिए अलग करके। और फिर बचे हुए तेल में ही मैंने प्याज लहसुन अदरक का जो पेस्ट था उसको डाल दिया है। तो आप सीधे ऐसे भी डाल सकते हैं और अगर आपका मन है तो आप इसमें थोड़ा सा जीरा का तड़का लगा सकते हैं। तो मैंने नहीं डाला था, आ, मैंने सीधा प्याज का पेस्ट डाला। फिर अब उसको थोड़ा सा गुलाबी फ्राई करने के बाद नमक डाल रही हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें।
और इसके बाद मैं डाल दूँगी ये टमाटर की प्यूरी। तो ये जो टमाटर और प्याज है, ये अदरक लहसुन जो भी है, सबको बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं करना है। पहले पानी को अच्छे से बॉईल करने के बाद इसमें डाल के दो तीन मिनट तक छोड़ देना है और फिर आप इसको निकाल लीजिए। इसके साथ ही मैं डालूँगी कुछ सूखे मसाले, जिसमें है स्वाद अनुसार लाल मिर्च का पाउडर, तो मैंने एक छोटी चम्मच इस्तेमाल किया है, और हल्दी, इनको मैंने पानी के साथ घोल लिया है। अब इसमें मैं डालूँगी जीरा धनिया का पाउडर। ये घर में बनाया गया पाउडर है, इसमें जीरा है, धनिया है और काली मिर्च है। तो ये मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ, आप देख सकते हैं आधी चम्मच डाल दी मैंने। और थोड़ा सा डालने से ही इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, टेस्ट भी आता है। तो बस अब इस मिक्सचर को भी मैं टमाटर प्याज के साथ भून लूँगी। इसे आराम से भूने, लो मीडियम पे भूने ताकि ये जले ना। और अच्छे से जब तक तेल अलग ना होने लगे तब तक मसाले को भूनना ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये कच्चापन रह जाएगा टमाटर का या प्याज का तो फिर आपकी gravy अच्छी नहीं बनेगी। तो बस थोड़ा सा डिफरेंट करके ही इस अंडे की जो सब्ज़ी बनाते हैं या करी बोल लीजिए, इसको थोड़ा अलग और टेस्टी स्वाद दिया जा सकता है। तो ऐसे भी अंडा करी बहुत अच्छा लगता है खाने में, और इस तरह से बनाने से gravy थोड़ी क्रीमी हो जाती है, थोड़ी गाढ़ी हो जाती है, तो और भी टेस्टी लगता है और कुछ डिफरेंट भी हो जाता है। और अगर आपको gravy थोड़ी पतली लग रही है तो आप इसमें कॉर्नफ्लावर भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर लेके उसको पानी से घोल के और बनती हुई gravy में आप डाल सकते हैं। ये gravy को एक थिकनेस देती है और बहुत अच्छा टेक्सचर आता है। और इसके साथ और कोई मसाला मैं नहीं डालूँगी, बस थोड़ा सा लास्ट में गरम मसाला और एक चौथाई चम्मच घी, क्योंकि korma है तो इसमें थोड़ा सा घी डालना तो बनता है। मैंने इसमें कोई भी काजू वगैरह नहीं डाला है, तो बस एक चौथाई चम्मच घी डाल रही हूँ। और थोड़ा सा घी अपने खाने में ज़रूर ऐड कीजिए, घी बहुत अच्छा होता है बड़ों के लिए भी बच्चों के लिए भी। तो थोड़ा सा गरम मसाला डाल दीजिए और थोड़ी सी घी, और बस सब्ज़ी रेडी है, korma रेडी है। इसे गर्मा गर्म चावल या रोटी के साथ सर्व करिए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा। Till then, tata.